नमस्कार, मैं आचार्य Vinod Bhardwaj आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे मकर राशि की 2021 में क्या संभावनाएं हैं, क्योंकि ज्योतिष संभावनाओं का खेल है। व्यक्ति संभावनाओं को तलाश करके अपने मार्ग को प्रशस्त कर लेता है। तो आज हम बात करेंगे मकर राशि की। इसका स्वामी होता है शनि, क्योंकि जन्म कुंडली में जो एक तरह से सबसे अधिक समय तक एक राशि पे स्थिर रहने वाला ग्रह है वो है शनि। अपने कार्यों को पूरी जिम्मेदारी के साथ कार्य को समाप्त करना, साहस और बुद्धिमानी से अपने कार्यों को अपने पक्ष में ले आ लेना, ये मकर राशि का स्वभाव है। लेकिन हम बात करेंगे 2021 में मकर राशि की संभावनाओं की, लेकिन इसके पहले एक विशेष जानकारी आप लोगों के लिए है, क्योंकि आप लोग आप लोग जो है कमेंट में लिखते हैं कि हमें कुंडली दिखानी है, हमें ये समस्या है, इसको ठीक करवानी है। तो आप लोगों के लिए है कि आप यदि जन्म कुंडली से संबंधित अपनी किसी भी प्रकार की परेशानियों को दूर कराना चाहते हैं या अपने जीवन में चली आ रही परेशानियों को ठीक कराना चाहते हैं, वास्तु से संबंधित या तंत्र मंत्र टोटकों से संबंधित कोई किसी प्रकार की अगर आपके जीवन में परेशानी चल रही है तो ज्योतिष नेत्र है वह निश्चित रूप से आपकी परेशानियों को देख करके एक सुंदर सा उपाय देगा, जिससे कि आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो अब आपके लिए W W W dot astro Tak dot com पे एक ऐसी सुविधा दी गई है जहां से आप प्रश्न ले सकते हैं और वहां से हमसे डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। देखिए, नाम आपके जीवन का प्रतिनिधित्व करता है। अगर व्यक्ति का नाम भाग्य से अगर नहीं लिंक कर रहा है तो भाग्य काम नहीं करता है। इसलिए यदि आप नाम में कोई अक्षर चेंज कराना चाहते हैं जो कि आपके भाग्य को प्रभावित करे, तो आप हमसे बात करके अपने नाम को अपने भाग्य के आधार पे करा सकते हैं। अब बात करते हैं मकर राशि की, क्योंकि मकर राशि और ये अंग्रेजी महीना ईस्वी सन, ईस्वी सन में हम संभावनाओं को तलाशेंगे, क्योंकि 99% कार्य तो हम ईस्वी सन में ही संपन्न करते हैं। और ईस्वी सन 2020 का कटअप है जनवरी फर्स्ट 2021। इस दिन क्या है? शुक्रवार है और कर्क राशि पे चंद्रमा है, पुष्य नक्षत्र है। तो कर्क अगर कर्क राशि का जो चंद्रमा है तो आपके राशि से सप्तम पड़ेगा। सप्तम आपका दाम्पत्य जीवन है और सप्तम आपका एक तरह से संयुक्त व्यापार है। समूह में अगर कोई कार्य कर रहे हैं तो वह भी सप्तम से ही देखा जाता है। लेकिन चार पांच चीज़ें ऐसी हैं जन्म कुंडली में कि जिनको देखना बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि पंचम स्थान क्या है, बुद्धि, ज्ञान, विवेक अच्छा है तो कार्य को आप अच्छे से अच्छे ढंग को ढंग से कर सकते हैं। तो हम देखते हैं मकर राशि में, तो मकर राशि में नंबर दो अंक बन रहा है, दो का मतलब होता है वृष, और वहाँ पे राहु है और शुक्र एकादश में जाके बैठा है। आर्थिक स्थितियाँ तो होंगी, लेकिन संतान पक्ष से और प्रेम प्रसंग में थोड़ी सी सावधानी बरतने की बेहद आवश्यकता है मकर राशि वालों की। अब आते हैं सप्तम भाव, जो कि आपके जीवन साथी का भाव है, आपके संयुक्त व्यापार का भाव है, या आप जो है समूह में कोई कार्य कर रहे हैं तो उसमें सफलता आपको प्राप्त होगी कि नहीं, ये भी यहीं से देखा जाता है। तो सप्तम भाव में देखते हैं तो नंबर चार पड़ता है, मतलब कर्क राशि, और वहाँ पे क्या है, चंद्रमा। तो निश्चित रूप से आपको संयुक्त व्यापार में या आप सामाजिक कार्यों में लगेंगे तो वहाँ पे से आपको सफलताएं ज़रूर प्राप्त होंगी। अब आते हैं नवम भाव। नवम भाव क्या है, आपके भाग्य का भाव है। कार्य को थोड़ा करके ज़्यादा फल ले लेना भाग्य भाग्य के रूप में जाना जाता है। तो भाग्य भाव का अंक है छः, मतलब बुध, कन्या राशि, और इसका जो स्वामी है, राशिश है, वो होता है बुध, वह नौवें भाव में आपके जाकर के विद्यमान है। तो निश्चित रूप से आपके भाग्य का भी सहारा आपको मिलेगा और निश्चित रूप से मिलेगा। दसम भाव में आते हैं, वहाँ पे नंबर है सात, मतलब तुला, आपके कार्य का भाव है। आप जो कार्य नित्य नैमित्तिक जीवन में संपन्न करते हैं उसका भाव है, और उसका स्वामी होता है शुक्र, एकादश में गया है, तो मतलब आपका कर्म लाभ, आपके कर्म से लाभ होगा। आप कार्य करेंगे तो लाभ निश्चित रूप से आपको प्राप्त होगा। अब आते हैं एकादश भाव। एकादश भाव बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आप कार्य करते हैं उसकी डिलीवरी कराता है एकादश, आय का स्रोत है एकादश। वहाँ पे अंक बनता है आठ, मतलब वृश्चिक, स्वामी होता है मंगल, और मेष राशि का मंगल है। तो निश्चित रूप से लड़ के, झगड़ के, मेहनत करके आप आर्थिक उन्नति को 2021 में बनाए ही रखेंगे। अब हम आप के लिए जानकारी देते हैं कि किन-किन कार्यों से आपको सावधान रहना है, क्योंकि पूरे साल आपकी जन्म कुंडली में शनि की साढ़े साती का प्रभाव होगा, तो स्थितियां आपके पक्ष में, में कुछ कम रहेंगी, इसलिए विपरीत परिस्थितियों में आपको कार्य को संवारना पड़ेगा।
साथ ही साथ मानसिक आपको संतुलन बनाए रखने की ज़रूरत है। पारिवारिक कलह ना होने पाए, इसकी भी जिम्मेदारी आपको निश्चित करनी पड़ेगी, तभी आर्थिक स्थितियाँ आपकी ओर आएंगी। साथ ही साथ धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। यदि आप जो विदेश जाने के के लिए अप्लाई किए हैं या विदेश से संबंधित कोई भी आपका कार्य है तो वह 2021 में हल हो सकता है। साथ ही साथ वाहन का सुख भी आपको प्राप्त होगा, क्योंकि कर्क राशि का चंद्रमा वाहन सुख भी आपको देगा, सप्तम भाव में है। साथ ही साथ आपको वर्ष आरंभ में से लेकर के जनवरी, फरवरी, मार्च, इनमें आपको खर्चों पे नियंत्रण रखना पड़ेगा। अनावश्यक खर्च करेंगे तो आर्थिक स्थितियां विपरीत हो जाएंगी, उनको एक तरह से संपन्न करने में फिर फिर जो है उसी को ठीक करने में पूरा साल निकल जाएगा। इसलिए आर्थिक स्थिति को आप जो है संभाल कर रखें, अनावश्यक खर्ची से आपको बचना पड़ेगा और अपने परिवार में अपने मित्रों से सामंजस्य बनाए रखेंगे तो निश्चित रूप से साल आपके पक्ष में होगा। विशेष करके क्रोध से आपको पूरे साल बचने की आवश्यकता है। माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें तो निश्चित रूप से आपकी जन्म कुंडली आपके पक्ष में होगी। आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति सब कुछ आपके पक्ष में होगी। अब बात करते हैं कि क्या-क्या कार्य इस साल करें जिससे कि आपके जीवन में जो आने वाली बाधाएं हैं, जो 2021 में आने वाली बाधाएं हैं, ये दूर हो जाएं। तो आपको सबसे पहले शनि की जोत जलानी पड़ेगी। आपको शनिवार को स्वास्थ्य अच्छा होगा। इसके साथ साथ लोहे के बर्तन में तेल रख के शनिवार को यदि आप अपनी छाया को देखेंगे तो शनि की साढ़े साती हटेगी। अगर शनि की साढ़े साती हटेगी तो सारे कार्य अच्छे होते चले जाएंगे, जो भी विघ्न बाधाएं हैं वह दूर हो जाएंगी। एक कार्य और करिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है, यह 2021 का आपके लिए बेहद आवश्यक उपाय है। काले कुत्ते को बिस्कुट आप जो लीजिएगा पूरा पैकेट उल्टा सर से घुमा के, अगर आपको काला कुत्ता मिले तो कुत्ते को खिलाइए, नहीं तो किसी कुत्ते को शनिवार के दिन खिला के देखें, आर्थिक उन्नति होगी, सामाजिक समाज में मान सम्मान मिलेगा। पूरे साल आप हनुमान चालीसा का पाठ मंगलवार को जरूर संपन्न करिएगा। साथ ही साथ बड़ों का सम्मान जरूर करिएगा और गाय को रोटी देने से आपका भाग्य निश्चित रूप से उत्तरोत्तर बढ़ता चला जाएगा। मित्रों, यह कार्यक्रम आपको अच्छा लगा है तो आप लोग इसे शेयर करें, एक कमेंट, एक आप लोग कमेंट करेंगे तो अच्छा लगेगा और कमेंट में जो भी आपको समझ में ना आया हो उसे आप लिख सकते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।